ये देखिए यहाँ पर आपको Self registration कैसे करना है वो एक लिंक दिया हुआ है, मैं आपको बता देती हूँ। लिंक जैसे ये लिंक दिया हुआ है, ये आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो लिंक पे जैसे ही क्लिक करेंगी वहाँ ये इस तरह से आपके पास पेज ओपन होकर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वही डिटेल्स देनी है जो आपके डॉक्यूमेंट्स में है। जो भी डॉक्यूमेंट्स आप लगा रहे हैं, वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस, जो भी समथिंग लगा रहे हैं आप, तो वही आपको डिटेल देनी है। ईमेल आईडी है फर्स्ट नंबर पर, ठीक है, ईमेल आईडी है। ईमेल आईडी आप ना भी देना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। फर्स्ट नेम पर नाम आपका जो आपके डॉक्यूमेंट्स में है वो दीजिए और लास्ट नेम में ना अपना लास्ट नेम दे, दे दीजिए। सपोज़ जैसे कि आपका उसमें डॉक्यूमेंट्स में नाम मैं अपना ही बता दूँ, जैसे आशा है, ठीक है, और पीछे आपका सरनेम नहीं है कुछ भी, तो आप दोनों में फर्स्ट नेम में और लास्ट नेम में दोनों में ही आशा आशा ही डालिएगा, ठीक है, इसमें भी और इसमें भी, ठीक है, आशा ही आशा फिल कीजिएगा। और अगर सपोज़ आपका आशा पीछे चौहान है तो फर्स्ट नेम में आपका आशा और लास्ट नेम में आपका चौहान लिखिएगा, ठीक है। इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाती है, ठीक है, आपका मंथ, डेट, ईयर्स, ठीक है, ये वही डालिएगा जो आपके डॉक्यूमेंट्स में मेंशन है, जो कि आपके डॉक्यूमेंट्स में बताई गई है वही डालिएगा। इसके बाद आपका कॉलिंग नंबर, मोबाइल नंबर, ठीक है, मोबाइल नंबर आपका वही होना चाहिए जो आपका एक्टिव नंबर है, जिस पे आपके मैसेज कॉल आते हैं। काफ़ी लोगों का व्हाट्सअप नंबर नहीं होता, एक्टिव नहीं होता, खाली व्हाट्सअप ही चलता है उससे, तो जिस पे आपकी कॉलिंग वॉलिंग आती है वो यहाँ नंबर आपको फिल करना है, ठीक है। इसके बाद आपका आ जाता है pin code, state, pin code, state, district and locality, है ना। ये आपको अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स में मेंशन है पिन कोड वही डालिएगा, स्टेट डिस्ट्रिक्ट अपने आप ही ले लेगा। लोकेलिटी मतलब लोकेलिटी हम उसको बोलते हैं जो एरिया, जैसे कि कॉलोनी, कॉलोनी का नाम होता है। जैसे अब मैं आगरा में रहती हूँ, ठीक है, तो आगरा तो बहुत बड़ा है ना, आगरा में किस जगह, तो मैं आपको बता देती हूँ अपना डाल के, जैसे कि मेरा पिन कोड है अट्ठाईस दो सौ दो, ठीक है, तो ये मैंने सिलेक्ट कर लिया, अट्ठाईस दो सौ दो, ठीक है, ये मैंने सिलेक्ट कर लिया एंड आगरा आ गया। आप देख रहे हैं जैसे कि स्टेट और सिटी अपने आप ही इसने ले ली है। अब आता है लोकेलिटी का, तो लोकेलिटी आगरा तो बहुत बड़ा है, आगरा में मैं किस जगह रहती हूँ, तो मैं रहती हूँ लोहा मंडी। <clears throat> लोहा मंडी आ गया, ठीक है, ये पूरा एड्रेस आ गया। मैं फिल करके ही बता देती हूँ आपको, जैसे कि मेरा नाम आशा, ठीक है, लास्ट नेम है चौहान, ठीक है। डेट ऑफ़ बर्थ आ गया मेरा फ़र्स्ट जनवरी एंड फ़र्स्ट, और ये आ गई मेरी डेट ऑफ़ बर्थ 1991, ठीक है। मोबाइल नंबर मैं अपना कॉलिंग डालूँगी। यहाँ मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया, पिन कोड डाल दिया, स्टेट डाल दिया एंड लोकेलिटी डाल दिया। एड्रेस आपको वही डालना है जो आपके डॉक्यूमेंट्स में है। फुल एड्रेस डालिएगा। अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में है कैपिटल लेटर में स्पेलिंग है या स्मॉल लेटर में है तो वैसे ही डालिएगा ए टू जेड। क्लियरली बता दूं तो आपको पूरा कॉपी ही करना है, है ना। इसके बाद हम जब नीचे आते हैं तो आप ये देखिएगा, यहाँ पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे, जहाँ आधार लिखा हुआ है, ये आधार लिखा हुआ है, यहाँ पे एक जी एरो सा बना हुआ है, ठीक है। इस पर आप क्लिक करेंगी तो ऑप्शन आ जाएंगे आपके पास ओपन होकर कि आप आधार कार्ड दे रही हैं, वोटर कार्ड दे, आधार कार्ड दे रही हैं, वोटर आईडी दे रही हैं, या पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस या निवास प्रमाण पत्र, स्टेट डोमिनेट सर्टिफिकेट, है ना। तो यहाँ से आप कोई भी एक सिलेक्ट कर सकती हैं। जैसे कि आधार कार्ड देना है तो आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। आधार कार्ड के बाद नीचे आता है डॉक्यूमेंट्स नंबर। जो आप अपना आधार कार्ड दे देखिएगा या वोटर आईडी देखिएगा, उसमें आपके डॉक्यूमेंट्स नंबर होते हैं, वो वहाँ यहाँ पर आपको फिल करना है। जैसे ही आप फिल कर देंगी यहाँ पर, इसके बाद आपका ऑप्शन आता है के वाई सी का, ठीक है, ये सिलेक्ट फाइल का है ना। जैसे आप अगर आधार कार्ड लगा रही हैं तो आधार कार्ड आपको सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करना है। ये आपके गैलेक्सी में जहाँ भी आपको अपना फ़ोटो क्लिक कर लेना फ़ोन में डॉक्यूमेंट्स के, और फाइल से आप सिलेक्ट करके और अपलोड कर सकती हैं। जैसे मैं सपोज़ कुछ भी अपलोड करके बता देती हूँ, जैसे मैंने सिलेक्ट कर लिया ये, ठीक है, तो ये मेरे डॉक्यूमेंट्स का फ्रंट पेज सिलेक्ट हो गया है ना। अब फिर मुझे अपना बैक साइड अपलोड करने के लिए फिर से सेलेक्ट फाइल पर क्लिक करना होगा, ठीक है। तो मैं फिर से सेलेक्ट फाइल पर क्लिक करती हूँ, फिर अपना जहाँ पर मेरे डॉक्यूमेंट सेव है वहाँ से फिर मैंने दूसरी स्क्रीनशॉट ले लेती हूँ। तो ये है मेरी अपलोडिंग चल रही है, आप देख रहे हैं ग्रीन लाइन जैसे ही पूरी हो जाएगी तो ये मेरा अपलोडिंग कंप्लीट हो जाएगा, है ना। इसके बाद जो आता है नॉमिनी का जो आता है, आप इसको छोड़ सकते हैं। पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड बनाना कंपलसरी है, और लास्ट में आपको हेयर बाय क्लिक पे जो बॉक्स बनना है इस पर क्लिक करना है, तभी आपका रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है। तो मैं स्टेप बाय स्टेप बता देती हूँ आपको। पासवर्ड में जो भी आप डालना चाहें one two three four five six, है ना, इस तरह से डाल सकते हैं आप, जो भी आपको ठीक लगे, ठीक है। यहाँ कंफर्म पासवर्ड हो गया एंड बाय क्लिक here पे क्लिक कर दिया एंड लास्ट में जो ऑप्शन है आपका साइन अप, जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक कर देंगे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और आपको Oriflame आईडी नंबर मिल जाएगा, ठीक है। कुछ भी समझ में ना आए तो आप मुझे पूछ सकते हैं पर्सनल में। Okay bye, thank you.